यह नहीं निकलेगा बहुत ही comfortable है ProMate जो एक global mobile accessory brand है recently Indian market पे भी एंटर कर लिया है और उन्होंने उनका पहला TWS इंडिया पे launch कर दिया है जो है ProMate TWS Lass जो affordable TWS earbuds के segment में आता है और इसका जो introductory price है वो है सिर्फ 16.99 with 2 years warranty जो पिछले मेने की 21 तरीक को ही launch हुआ है और इसको मैं पिछले 20 दिनों से use कर रहा हूँ तो अभी मुझे ठिक से पता है कि ये कैसा है तो आज के इस वीडियो में मैं इसका unboxing and review करने वाला हूँ और आपको मैं बताने वाला हूँ कि क्या ये आपको लेना चाहिए या नहीं तो चलिए सबसे पहले डेक्टे हैं इसका unboxing मतलब box में आपको क्या-क्या मिलेगा देख लीजिए तो सामने यहाँ पे लिखा हुआ है acoustic in-ear TWS earphone और यहाँ पे लिखा हुआ है 2 years का warranty मिलेगा उसके अलाबा यहाँ पे कुछ features दिया हुआ है जैसे की 20 hours का playback time मिलेगा Intelli task controls है इसमें True wireless stereo है और यह voice assistant भी support करता है जैसे की CDN, Google उसके बाद यहाँ पे और कुछ features लिखा हुआ है जैसे की इसका Bluetooth version है वो है 5.1 का और जो earbuds है उसमें 40 ms का battery दिया हुआ है और charging case में 230 ms का battery दिया हुआ है और यह एक ergonomic fit earbuds है और यह बला हो गया पीछे का हिस्सा तो चलिए अभी करते हैं इसका unboxing तो इसका मैंने already unboxing करके रखा है और 20 दिन से मैं इसको use कर रहा हूँ फिर भी आपको दिखाने के लिए मैंने इसको दुबारा box में डाल दिया है तो यह बला आप देख सकते हैं यह बला हो गया TWS तो इसको देखेंगे उसके अलाबा और box में क्या है देखते हैं आप इसको easily carry कर सकते हैं अपने साथ और यह जो TWS है यह IPX5 water resistant है तो इसलिए इसको आप outdoor पे भी use कर सकते हैं तो चलिए अभी देखते हैं इस TWS को तो यह बला हो गया Promet Last TWS जो देखने में बहुत ही attractive है और जो finish है वो glossy finish है फर्स लुक पे यह मुझे बहुत ही पसंद आया इसका design बहुत ही अच्छा है यह चार अलगलग colors पे आता है मेरा पास है यह blue वाला इसके अलाबा यह मिलता है pink, black और white में तो इसका blue and pink color है वो मैं suggest करूंगा लड़कियों के लिए लड़कियों को यह बहुत ही पसंद आयेगा और जो black and white color है वो लड़कों के लिए बहुत ही अच्छा है तो चलिया अभी इसको खोलते हैं तो यह खुल गया है खोलते ही यह light जो है वो जलने लगेगा और charge किता है दिखाएगा उसके बाद यह बला हो गया दो earbuds तो इन earbuds में लिखा हुआ है remove me तो इसको निकलना पड़ेगा तो दोनों sticker निकल चुका है तो यह हो गया actual earbuds तो यह जो earbuds है यह in-ear earbuds है यह पहनने में बहुत ही comfortable है आप बहुत देर तक इसको use कर सकते हैं आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने earbuds लगा के रखा है यह कानों में बहुत अच्छे से fit हो जाता है बहुत ही comfortable है और यह कानों से निकलेगा नहीं चाहे आप running, jogging, कुछ भी करे यह कानों से गिड़ेगा नहीं यह देखिए यह नहीं निकलेगा इसको मैं बहुत देर तक पहन सकता हूँ और मेरे कानों पे कोई भी डर्ड नहीं हुआ लेकिन कुस-कुस earbuds होते हैं जो 5-10 मिनित यूज करने के बाद ही कानों पे डर्ड हना शुरू हो जाता है लेकिन इसमें आपको कानों में कोई भी डर्ड नहीं होगा और ये first pairing support करता है मतलब पहली बर जब आप इसको mobile के साथ connect कर देंगे तब दुबारा जब आप इसको निकालेंगे और निकालते ही ये instantly आपके mobile के साथ pair हो जाता है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसका जो Bluetooth है चलिए उसमें जाते है मतलब music सुन के बहुत ही अच्छा लगता है और इसमें जो battery है एक earbud में 40ms का battery दिया गया है और उसके नीचे यहाँ पर ये बला हो गया इसका charging connector और जो charging case है उसमें 230ms का battery दिया गया है और इसका जो battery backup है company ने बोला है 20 hours का मिलेगा continuous लेकिन मैंने continuous 20 hours तक यूज नहीं किया है लेकिन जितना भी यूज किया है मुझे battery backup बहुत ही अच्छा लगा है मतलब इसका battery backup सच में अच्छा है उसके अलाबा इसका जो microphone है जो call clarity है बहुत ही अच्छा है और यहाँ पर ही Intelli touch controls है जब mobile पे कोई call आएगा तब आप कोई साभी earbuds में एक बार tap करने से call receive हो जाएगा और दो बार tap करने से call end हो जाएगा और call को reject करने के लिए कोई साभी earbuds में आपको 2 second तब touch करके hold करना पड़ेगा तब call reject हो जाएगा जब आप music play करेंगे तब यह बार जो left earbud है यहाँ पर एक बार tap करने से गना पोज हो जाएगा यह देखिए और दोबड़ा अगर tap करेंगे तो गना प्ले हो जाएगा यह देखिए उसके बाद यह बार जो right earbud है इसमें दो बार tap करने से गना next चला जाएगा यह देखिए और आपके mobile का जो default voice assistant है उसको on करने के लिए कोई भी earbud में आपको 3 second तक प्रेस करना पड़ेगा तब voice assistant एक्टिवेट हो जाएगा और उसके बाद आप command दे सकते हैं तो इसको मैं पिछले 20 days से as a main earbud use कर रहा हूँ और इसमें मुझे कोई भी problem नहीं लगा है और इसमें गाना सुनके बहुती अच्छा लग रहा है और इसमें movies देखके भी बहुती अच्छा लगता है ऐसा लगता है कि आप movie theater में है अगर आपको best पसंद है तो यह आपको नाराज नहीं करेगा लेकिन powerful best होने के बाबजूर इसमें बाकी जो vocals and music होता है वो crystal clear सुनाई देता है यह मैं खुटका experience से बोल रहा हूँ तो चलिए अभी बात करते हैं क्या आपको यह वाला TWS लेना चाहिए तो 20 दिनों के experience से मैं आपको बोल रहा हूँ कि यह एक बहुत ही अच्छा TWS है आप इसको ले सकते हैं भले ही अभी यह एक budget segment का TWS है मेरे खायल से जल्दी ही इसका price increase होने वाला है तो इसलिए अभी आपको यह खरीद लेना चाहिए लेकिन यह आपको Flipkart या Amazon पे नहीं मिलेगा यह आपको company के website पे ही मिलेगा तो अगर आपको यह online खरीदना है तो इसको online खरीदने का link आपको इस video के description पे मिल जाएगा या फिर यह offline retail stores पे भी available है आप वहाँ से भी इसको खरीद सकते हैं तो यह मैं आपको suggest करता हूँ आप इसको ले सकते हैं तो आसा करता हूँ दोस्तों आपको आज का video काम का लगा अगर हाँ तो इस video को like और share कीजिएगा और इस तरह के honest reviews देख रहने के लिए मेरे channel को subscribe कीजिए तो जल्दी से मिलते हैं एक दूसरे product के साथ तब तक के लिए नमस्कार